गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की डार्क ब्लू से टोन में आपकी फ़ोटो को एडिट करना सिखाएंगे, वो भी lightroom ऐप का यूज़ करके। देख पा रहे हो कि ये फोटो दिखने में कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है एंड इस तरीके के एडिटिंग करना एकदम आसान है, आप एकदम चुटकियों में कर लोगे सिर्फ lightroom ऐप का यूज़ करके। आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। वीडियो पूरा देखने के बाद आप 100% इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सीख ही जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लिया है। ये देखो फोटो हमने lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लिया। अब आपको इस फोटो के अंदर सबसे पहले अपनी फ़ोटो में लाइट की एडजस्टमेंट करनी है। इसके लिए आपको इस लाइट वाले टूल पे क्लिक करना है। यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू बढ़ा देते हैं एंड इसको लगभग 19 के आसपास रख लेंगे, ठीक है। हाईलाइट्स को थोड़ा सा माइनस साइड रखेंगे, हाईलाइट्स को रख लेंगे यहाँ पे माइनस थर्टी थ्री, ठीक है। वाइट्स की वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेंगे एंड इसको सेट कर लेंगे माइनस थर्टी फोर पे। देन यहाँ से ब्लैक्स की वैल्यू कम करके माइनस एटीन के आसपास सेट कर लेंगे एंड ये देखो फोटो बिफोर एंड ये आफ्टर। पहले फोटो काफ़ी ज़्यादा लाइट थी, अभी फोटो के अंदर ना थोड़ी सी डार्कनेस क्रिएट हो गई है। अभी आपको ऊपर एक कर्व्स का ऑप्शन मिलेगा, कर्व वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको आर जी बी कलर को सिलेक्ट करना है। जो आपको दिख रहा है यहाँ पे देख पा रहे हो कि ब्लैक कलर आपको मतलब वाइट एंड ग्रे कलर में दिख रहा है, ये आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब इसे आपको नीचे से पकड़ के ऐसे बिल्कुल हल्का सा कम कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से लगभग इतना पे हम इसको सेट कर लेते हैं एंड यहाँ से इसको भी डन कर लेंगे, ठीक है। अभी फोटो के अंदर देख पाओगे बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। फोटो के अंदर ना लाइट की एडजस्टमेंट एकदम परफेक्टली हो चुकी है, जैसा हमारे फोटो के अंदर हमको चाहिए। अभी आपको जाना है कलर टूल के अंदर एंड यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले टेम्प की वैल्यू बढ़ाकर प्लस टेन कर लेंगे एंड यहाँ से टिंट की वैल्यू बढ़ाकर प्लस सिक्स कर लेंगे, ठीक है। अब आपको जाना है मिक्स टूल के अंदर एंड मिक्स टूल lightroom का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है। अगर आप अपनी फ़ोटो को मिक्स टूल के अंदर एडिट करते हो, मतलब lightroom ऐप के अंदर एडिट करते हो, तो इस टूल की ज़रूरत आपको ज़रूर पड़ेगी। तो आप मिक्स टूल को अच्छे से समझिए। सबसे पहले आपको जाना है ये मैजेंटा कलर के अंदर एंड इसका सेचुरेशन माइनस हंड्रेड कर लेना है। अब पर्पल कलर के अंदर आना है, इसका भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आपको जाना है ग्रीन कलर में एंड इसका सेचुरेशन कुछ इस तरीके से पहले ह्यू को चेंज करेंगे एंड इसका सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेंगे। अब आपको येलो कलर में आना है एंड इसकी ह्यू को चेंज करके लेफ्ट साइड में कुछ इस तरीके से कलर को ऐड कर लेंगे एंड यहाँ से गाइस इसका भी सेचुरेशन हम पूरा कम कर लेंगे। अब फोटो के अंदर देख पा रहे हो कि बिल्कुल हल्का सा कुछ इस तरीके से आपको टोन जो है दिख रहा होगा, थोड़ा सा आप देख पा रहे हो कि थोड़ा सा ऑरेंज टोन है। अब आपको गाइस यहाँ से इसकी लुमिनेंस की वैल्यू माइनस सिक्स कर लेना है, ग्रीन कलर का भी लुमिनेंस की वैल्यू माइनस सिक्स कर लेना है। अब आपको ऑरेंज कलर के अंदर आना है, ऑरेंज कलर का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो सेचुरेशन मैंने इसको माइनस फिफ्टीन कर लिया एंड यहाँ से लुमिनेंस की वैल्यू प्लस एट कर लेंगे।
थोड़ा सा बढ़ा लेंगे इसकी ह्यू की वैल्यू राइट साइड में एंड यहाँ पे प्लस सिक्स कर लेंगे। अब आपको रेड कलर के अंदर आना है, रेड का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से इंक्रीज कर लेना है एंड यहाँ से इसको भी डन कर लेंगे। अभी गाइज मैं आपको एक बार फोटो का बिफोर एंड आफ्टर दिखा दूँ। ये रही बिफोर की फ़ोटो एंड ये रही आफ्टर की फ़ोटो। आप देख पा रहे हो कि फ़ोटो के अंदर ना इतना ज़्यादा मतलब मैंने काम कर दिया है। अभी इस फोटो के अंदर ना कलर्स को ऐड करना है, कलर ग्रेडिंग करना है। आपको जाना है इस कलर वाले टूल के अंदर, यहाँ ग्रेडिंग टूल आपको एक दिख जाएगा, जस्ट आपको ग्रेडिंग टूल पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको सबसे पहले शैडोज में कलर सेलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये देख पा रहे हो मैंने ये वाला कलर सेलेक्ट कर लिया एंड यहाँ मिड टोन्स में आना है एंड मिड टोन्स में कुछ इस तरीके से ब्लू सा कलर को जो है सेलेक्ट कर लेना है। हाईलाइट्स के अंदर आना है एंड हाईलाइट्स में भी हम कुछ इस तरीके से ही कलर को सिलेक्ट कर लेंगे जो कि ब्लू कलर को होगा, मतलब डार्क ब्लू कलर होगा। अब आपको आना है यहाँ ग्लोबल के अंदर एंड ग्लोबल के अंदर भी आने के बाद कुछ इस तरीके से आपको बिल्कुल हल्का सा ब्लू वाला टोन जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि मैंने इतना काम कर लिया एंड इसको लगभग हम इतना पे सेट कर लेंगे। अब गाइस इसकी लुमिनेंस आपको दिख रही होगी, लुमिनेंस हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे एंड शैडोज के अंदर जाएंगे एंड इसका लुमिनेंस को लगभग माइनस सिक्स के आसपास कम कर लेंगे। ब्लेंडिंग की वैल्यू राइट साइड में बढ़ा लेंगे एंड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये देख पा रहे हो कि बैलेंस है, बैलेंस को थोड़ा सा राइट साइड में बढ़ा लेंगे एंड देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके से सॉफ्ट ब्लू सा टोन बोल सकते हो या फिर आप बोल सकते हो डार्क ब्लू सा टोन क्रिएट हो चुका है। अब आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है। यहाँ से गाइज आपको जाना है इफेक्ट्स टूल के अंदर, यहाँ टेक्सचर की वैल्यू बढ़ा देंगे एंड इसको कर लेंगे प्लस एट, देन यहाँ से क्लैरिटी की वैल्यू प्लस फोर कर लेंगे, डी एच की वैल्यू बढ़ाकर प्लस एट कर लेंगे। विग्नेट को बिल्कुल हल्का सा कम करना है, लगभग आपको इतना कम कर लेना है minus thirty four and mid point को भी कम कर लेंगे एंड यहाँ फेदर की वैल्यू बढ़ा लेंगे राइट साइड में एंड इसको कर लेंगे सिक्सटी एट, ठीक है। अब गाइज आपको जाना है डिटेल्स टूल के अंदर, यहाँ हम शार्पनिंग की वैल्यू बढ़ा लेंगे एंड इसको थर्टी एट के आसपास सेट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से नॉइज रिडक्शन की वैल्यू लगभग थर्टी फाइव के आसपास बढ़ा लेंगे राइट साइड में। यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेंगे सेवनटीन के आसपास, कलर नॉइज रिडक्शन की वैल्यू ज़्यादा बढ़ाएंगे यहाँ पे हम लगभग फोर्टी सिक्स के आसपास रख लेंगे, ठीक है। यहाँ से हम डिटेल्स को बढ़ा लेते हैं, स्मूथनेस को बढ़ा लेते हैं। अब आपको ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करके इन दोनों को सिंपल से ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन कर लेने के बाद एक बार फ़ोटो देखना, ये रही बिफोर एंड ये रही आफ्टर। आप देख पा रहे हो गाइस कि ये फोटो दिखने में कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है एंड फोटो के अंदर बोल सकते हो कि डार्क ब्लू सा टोन या फिर बोल सकते हो सॉफ्ट ब्लू सा टोन, जो भी टोन आपको मतलब अच्छा लगे आप बोल सकते हो। एंड इस तरीके की अपनी फ़ोटो को एडिट कर सकते हो lightroom ऐप का सिर्फ यूज करके। अभी गाइस आपको जस्ट शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, सेव टू डिवाइस पे क्लिक करना है, ये फोटो आपकी गैलरी के अंदर ईजिली सेव हो जाएगी। तो गाइस देख पा रहे हो कि हमारी फ़ोटो यहाँ पे सेव भी हो चुकी है। आई होप गाइस आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस चैनल पे इसी तरह की आपको वीडियो डेली देखने को मिलती रहती है। सो मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.